जहीं दोस्तों स्वागत है आपका आपके अपने चैनल और एक्जाम जानकारी पर एटीसी फाउंडेशन पर दोस्तों आप सबकी दुआउं से मैं अच्छा फील कर रहा हूं थोड़ा सा हलाकि मैं कोविट पॉजिटिव हूं भी और इट विल टेक टू वीक्स आइधिंक ट ओडिसा की सरकार ने कोविट केस के बढ़ते हुए माबलों को देखते हुए 9 और 11 की सारी क्लासी सारे स्कूल चाहिए वो प्राइवेट हो सरकारी हो सब सस्पेंड कर दी हैं 30 अपरेल तक यानि कि एक मैने तक आपके स्कूल नहीं खुलेंगे तो यह साफ है कि आपके एक् आपके स्कूल बंद कर दिये गये हैं 30 अपरेल तक और 9th 11 की बच्चों को स्कूल नहीं बुला जा सकता के वल 12 और 10 को बुला सकते हैं बोर्ड के किसी काम के लिए हलाकि मैं आप से कहूंगा कि भाई मैं भी जोसता था कोरो ना कुछ नहीं है लेकिन अब मुझे हो गया मु प्रेक्टिकल अब माक्स मिल जाते हैं जिली कोई दिक्कत नहीं है तो ओडिसा वाले बच्चों के लिए खुशकबर यह बहुत बड़ी है और प्रेक्टिकल अगर आपका नहीं हुआ तो मेरी प्रेक्टिकल की वीडियो देख लेना एक बार किस तरह कंड़क्ट होते हैं और डरना मत वीडियो देखके वह मैं थोड़ा स्टिक्ट हो जाता हूं और मैं बच्चों को नंबर फूल देता हूं ठीक है जो टीचर स्टिक्ट होता है वो अच्छा होता है वो नंबर पूरे देता है जो टीचर मिटी मिटी बाते करता है वो नंबर बहुत काटता है ठी तो भाई, ओडिसा वाले बच्चों के लिए खुशकवरी है, स्कूल आपके बंगो चुके हैं, हमारा प्रियास रंग ला रहा है, हाला कि दोंट गिव क्रेडिट टू मी, मैं दो ओडिसा सरकार को काफी मेल करें, और बहुत ट्वीट के हमने, ओडिसा के मुख्यमत्री बहुत अच्छे हैं, पतनायक जी, I respect him, मतलब one of the best chief minister in India, I think, इनके फादर तो बहुत ही महान वेकती थे, नमीन पतनायक जी के, तो भाई, ओडि